बच्चों नमस्कार, syzygy gyanshala में आपका स्वागत है। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग जानेंगे बौद्ध धर्म के बारे में। ये जो लेक्चर आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ये लेक्चर g.s pointer समसामयिक ghatna chakra से लिया गया है। बच्चों बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही अच्छी तरह से इसका कंटेंट चल रहा है दोस्तों मार्केट में। आप जो भी एग्ज़ाम में बैठना चाहते हैं बैठें, उसके पहले आप एक बार ज़रूर इसका ध्यान से अध्ययन करके जाएं। बहुत ही मैं गारंटी के साथ कहता हूं, आपको क्वेश्चन नहीं छूटेगा, नहीं छूटेगा। आप अच्छी तरह से इसका अध्ययन करें, उसके बाद देखिएगा कि क्या है ये। एक तरह से कैप्सूल जो होता है उसी तरह से ये बिहेव करता है दोस्तों। जैसे आप लोग कहते हैं अधजल गगरी छलकत जाए, मतलब अधजल गगरी रहेगा तो छलकेगा, लेकिन पूर्ण रूपेण आप भर के रखिएगा तो कभी नहीं छलकेगा। इसलिए दोस्तों आपके पास जो भी नॉलेज है मैं नहीं जानता, लेकिन आप इसको ज़रूर से ज़रूर देख कर जाएं। मेरा एक विश्वास रखें दोस्तों, मैं अपने चैनल पर syzygy gyanshala में जो भी टॉपिक, जो भी कंटेंट मैं डालता हूँ वो हंड्रेड परसेंट जेन्यून रहता है, प्रूफ किया हुआ रहता है, तभी मैं डालता हूँ। चाहे वो एडुटोरिया का बुक हो, चाहे वो ghatna chakra हो, चाहे मैं खुद नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ का मैथमेटिक्स उस पर सम्मिलित कर रहा हूँ, या बैंक एसएससी RAILWAY का जो मैथ है वो रहे, जो भी कंटेंट है इसमें पूर्ण रूपेण हंड्रेड परसेंट सत्यापित किया हुआ है। आप ट्रस्ट करें, फर्जी का फर्जीवाड़ा नहीं है इसमें। मैं एक देहाती इंसान हूँ दोस्तों, मैं मानता हूँ मेरा जो भारत है सेवेंटी परसेंट जनता गांव में निवास करती है। इसलिए दोस्तों कभी-कभी मैं देहाती लैंग्वेज भी यूज करता हूँ। जहाँ तक कि हो सके मैं ठेठ हिंदी में बात करना चाहता हूँ, क्योंकि हमारा जो भारत का राष्ट्रीय भाषा है वो हिंदी है, इसलिए ज़्यादा कंटेंट मैं हिंदी में ही बोलना पसंद करता हूँ। तो बच्चों आइए हम लोग मिलकर, हम लोग साथ चलकर और साथ अध्ययन करते हुए इस बौद्ध धर्म का कंटेंट अपनी अपनी भाषाएं के रूप में, भाषाएं के रूप में इसको प्रयत्न करने का कोशिश करेंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं।
बच्चों नमस्कार, इस वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। इस वीडियो लेक्चर में बौद्ध धर्म के बारे में उनकी सारी की सारी प्रश्न हम लोग इस कंटेंट में एक तरफा देखेंगे। ओके, चलिए फर्स्ट कंटेंट है गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में बुद्ध के जीवन की वह घटना जिसे महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है, उनका गृह त्याग, उनका गृह त्याग। गौतम बुद्ध की मां संबंधित थी कोलिय वंश से, कोलिय वंश से। बुद्ध का जन्म हुआ था लुम्बिनी में। कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम था सिद्धार्थ। बसाढ़ स्तंभ अभिलेख, निगाली सागर स्तंभ अभिलेख, रामपुरवा स्तंभ अभिलेख तथा रुमिनदेई स्तंभ अभिलेख में से वह एक अभिलेख जो इस परंपरागत की पुष्टि करता है कि गौतम बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। रुमिनदेई स्तंभ अभिलेख, रुमिनदेई स्तंभ अभिलेख। अशोक, कनिष्क, हर्ष तथा धर्मपाल में से वह जिसके एक अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्य मुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, मौर्य शासक अशोक, मौर्य शासक अशोक। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनगर में। मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनगर में महापरिनिर्वाण मंदिर अवस्थित है कुशीनगर में। कुशीनगर में अवंती, गांधार, कौशल एवं मगध राज्यों में से वह जिनका संबंध बुद्ध के जीवन से था, कौशल एवं मगध, कौशल एवं मगध।
गौतम बुद्ध द्वारा अपने धर्म में दीक्षित किया जाने वाला अंतिम व्यक्ति था सुभद्र। सुभद्र। बुद्ध ने अपने जीवन की अंतिम वर्षा ऋतु बिताई थी वैशाली में। वैशाली में। बौद्ध मत में निर्वाण की अवधारणा की सर्वश्रेष्ठ व्याख्या करता है तृष्णा रूपी अग्नि का शमन। तृष्णा रूपी अग्नि का शमन। आलार कलाम थे। आलार कलाम थे बुद्ध के एक गुरु जो सांख्य दर्शन के आचार्य थे। सांख्य दर्शन के आचार्य थे। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश धर्म चक्र प्रवर्तन दिया था सारनाथ में। सारनाथ में। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश दिए थे श्रावस्ती में। श्रावस्ती में। बुद्ध कौशाम्बी आए थे उदयन के राज्य काल में। उदयन के राज्य काल में। बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगति की अध्यक्षता की गई महाकश्यप द्वारा। महाकश्यप द्वारा। प्रथम बौद्ध संगीति प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में। राजगृह की सप्तपर्णी गुफा में। कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में जो चतुर्थ बौद्ध संगीति आयोजित हुई थी उसकी अध्यक्षता की थी वसुमित्र ने। वसुमित्र ने। बौद्ध धर्म की महायान शाखा औपचारिक रूप से प्रकट हुई कनिष्क के शासनकाल में। कनिष्क के शासनकाल में। प्रथम, द्वितीय एवं प्रथम, द्वितीय, तृतीय एवं चतुर्थ बौद्ध संगीति के आयोजन स्थलों का सही क्रम है राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र एवं कुंडलवन। अगला है द्वितीय बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था काशी वाराणसी में। काशी वाराणसी में।
प्रथम बौद्ध समिति का आयोजन हुआ था अजातशत्रु के शासनकाल में, अजातशत्रु के शासनकाल में। द्वितीय बौद्ध सभा का आयोजन किया था कालाशोक ने, कालाशोक ने। बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाएं एवं उनसे संबंधित स्थलों का सम्मेलन इस प्रकार है। एक तरफ है घटना, दूसरे तरफ स्थल है। जन्म लुम्बिनी, ज्ञान प्राप्ति बोधगया, प्रथम प्रवचन सारनाथ, निधन कुशीनगर। भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की वह घटना जिसका चित्रण मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है, प्रथम उपदेश। सही सुमेलन है। अर्थ चिन्ह, जन्म कमल, प्रथम प्रवचन धर्म चक्र प्रवर्तन, महाबोधि बोधि वृक्ष, त्याग घोड़ा, कर्मापा लामा तिब्बत के बुद्ध संप्रदाय के जिस वर्ग का है वह है कंगयूपा, कंगयूपा। महात्मा बुद्ध के संबंध में सही कथन है, सही कथन है, चार कथन है। उनका जन्म कपिलवस्तु लुम्बिनी में हुआ था, कपिलवस्तु लुम्बिनी में हुआ था। उन्होंने बोधगया में ज्ञान प्राप्ति किया था। उन्होंने वैदिक धर्म को अस्वीकार किया था। उन्होंने आर्य सत्य का प्रचार किया था। उन्होंने आर्य सत्य का प्रचार किया था। बोधगया में महाबोधि मंदिर बनाया गया, जहां गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ, गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। बोधगया में बोधि वृक्ष को नष्ट कर दिया था शशांक ने, शशांक ने। प्रमुख बौद्ध पवित्र स्थल जो निरंजना नदी पर स्थित था, बोधगया, बोधगया।
बुद्ध के उपदेश संबंधित है आचरण की शुद्धता व पवित्रता से, आचरण की शुद्धता व पवित्रता से। बुद्ध के जीवन काल ही संघ प्रमुख होना चाहता है था देवदत्त। देवदत्त बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था देवदत्त। गौतम बुद्ध ने अपनी मृत्यु के उपरांत बौद्ध संघ के नेतृत्व के लिए नामित किया था किसी को भी नहीं, किसी को भी नहीं। अष्टांग मार्ग की संकल्पना अंग है धर्म चक्र प्रवर्तन सूत की विषय वस्तु का, धर्म चक्र प्रवर्तन सूत की विषय वस्तु का। गौतम बुद्ध के बारे में सत्य कथन है। वे कर्म में विश्वास करते थे, आत्मा का शरीर में परिवर्तन मानते थे एवं निर्वाण प्राप्ति में विश्वास करते थे। बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी। वैशाली में, वैशाली में त्रिपिटक है बुद्ध के उपदेशों का संग्रह, बुद्ध के उपदेशों का संग्रह। त्रिपिटक ग्रंथ संबंधित है बौद्ध धर्म से, बौद्ध धर्म से। वह बौद्ध ग्रंथ जिसमें संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं। विनय पिटक, विनय पिटक वह बौद्ध साहित्य जिसमें महात्मा बुद्ध के नैतिक एवं सिद्धांत संबंधित प्रवचन संकलित है। सूत पिटक, सूत पिटक वह बौद्ध साहित्य जिसमें बुद्ध के दार्शनिक सिद्धांत का उल्लेख है। अभिधम, अभिधम पिटक अशोकाराम बिहार स्थित है। पाटलिपुत्र में, पाटलिपुत्र में।
विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप स्थित है राजगीर बिहार में। बुद्ध की 80 फुट बड़ी प्रतिमा जो बोध गया में है, निर्मित की गई थी जापानियों के द्वारा। सर्वप्रथम स्तूप शब्द मिलता है ऋग्वेद में। सारनाथ, सांची, बोधगया एवं कुशीनारा में से वह स्तूप स्थल जिसका संबंध भगवान बुद्ध के जीवन की किसी घटना से नहीं रहा है, वह है सांची। सांची। संसार स्थिर और क्षणिक है का बौद्ध, जैन, गीता एवं वेदांत में से जिससे संबंध है वह है बौद्ध। बौद्ध। एशिया के ज्योतिपुंज के तौर पर जाना जाता है गौतम बुद्ध को। गौतम बुद्ध को। सर एडविन एनाल्ड की पुस्तक the light of the Asia आधारित है। ललित विस्तार पर। ललित विस्तार पर गौतम बुद्ध को एक देवता का स्थान जिस राजा के युग में प्राप्त हुआ वह है कनिष्क। वह है कनिष्क। भारत में पहले जिन मानव प्रतिमाओं को पूजा गया वह थी बुद्ध की। बुद्ध की। देश में जिस धर्म के लोगों ने मूर्ति पूजा का नींव रखी थी वह है बौद्ध धर्म। बौद्ध धर्म। गांधार शैली की मूर्ति कला में बुद्ध के सारनाथ में हुए प्रथम धर्मोपदेश से संबद्ध प्रवचन मुद्रा का नाम है धर्मचक्र। धर्मचक्र। बुद्ध की खड़ी प्रतिमा बनाई गई कुषाण काल में। कुषाण काल में। भगवान बुद्ध की प्रतिमा कभी-कभी एक हस्त मुद्रा युक्त दिखाई गई है, जिसे भूमि स्पर्श मुद्रा कहा जाता है। यह प्रतीक है मार के प्रलोभनों के बावजूद अपनी शुचिता और शुद्धता का साक्षी होने के लिए बुद्ध की धरती का आह्वान।
भूमि स्पर्श मुद्रा की सारनाथ बुद्धि, सारनाथ बुद्ध मूर्ति संबंधित है गुप्त काल से, गुप्त काल से। कथन मीन्स एसर्शन, कथन कहा गया है कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। कारण है महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कुशीनगर में हुआ था। दोनों एसर्शन और रीजन, कथन और कारक सही है, परंतु कारण कथन की सही व्याख्या नहीं है। चलिए बच्चों, अगला है सुमेलित करना। सुमेलित करना। लोथल प्राचीन गोदी क्षेत्र, प्राचीन गोदी क्षेत्र। सारनाथ बुद्ध का प्रथम धर्मोपदेश। सांची अशोक का सिंह स्तंभ शीर्ष, अशोक का सिंह स्तंभ शीर्ष। नालंदा बौद्ध अधिगम का महान पीठ। महायान बौद्ध धर्म से बोधिसत्व अवलोकितेश्वर को और जिस अन्य नाम से जानते हैं वह है पद्मपाणि, पद्मपाणि। भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में सत्य कथन है। बोधिसत्व अपने प्रबोध के मार्ग पर बढ़ता हुआ करुणामय है। बोधिसत्व समस्त सचेतन प्राणियों को उनके प्रबोध के मार्ग पर चलने में सहायता करने के लिए स्वयं की निर्वाण प्राप्ति विलंबित करता है। हीनयान अवस्था का विशालतम एवं सर्वाधिक विकसित शैलकृति चैत्यगृह स्थित है कार्ले में, कार्ले में। प्रथम शताब्दी ईस्वी में जिस भारतीय बौद्ध भिक्षुक को चीन भेजा गया था वह है नागार्जुन। नागार्जुन शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम है नागार्जुन।
नागार्जुन जिस बौद्ध संप्रदाय के थे वह है माध्यमिक। माध्यमिक। विक्रमशिला वाराणसी, गिरनार एवं उज्जैन में से बौद्ध शिक्षा का केंद्र है विक्रमशिला। विक्रमशिला। वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित था गुजरात में। वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित था गुजरात में। नालंदा विश्वविद्यालय के स्थापना का युग है गुप्त। गुप्त। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक थे कुमार गुप्त। कुमार गुप्त। नालंदा विश्वविद्यालय विश्व प्रसिद्ध था बौद्ध धर्म दर्शन के लिए। बौद्ध धर्म दर्शन के लिए। कथन बारहवीं शताब्दी के अंत तक नालंदा महाविहार का पतन हो गया। कारण महाविहार को राजकीय प्रश्रय मिलना बंद हो गया था। दोनों कथन और कारक सही है, परंतु कारण कथन की सही व्याख्या नहीं करता है। नव नालंदा महाविहार विख्यात है पाली अनुसंधान संस्था के लिए। पाली अनुसंधान संस्था के लिए। बौद्ध धर्म और जैन धर्म दोनों में समान रूप से विद्यमान था। वेद प्रमाणव्य वेद प्रामाण्य के प्रति अनास्था, कर्मकांडों की फलवत्ता का निषेध, प्राणियों की हिंसा का निषेध, अहिंसा। बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य का सही क्रम है। दुख है, दुख का कारण है, दुख का निरोध है, दुख निरोध का मार्ग है। बौद्ध तथा जैन दोनों ही धर्म विश्वास करते हैं कि कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही हैं। कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत सही हैं। कथन पुनर्जन्म नहीं होता है। कारण आत्मा की सत्ता नहीं है। ए गलत है किंतु आर सही है। कथन गलत है किंतु कारण सही है। बौद्ध धर्म के विषय में सही कथन है। उसने वर्ण एवं जाति को अस्वीकार नहीं किया। उसने ब्राह्मण वर्ग की सर्वोच्च सामाजिक कोटि को चुनौती दी। उसने कुछेक शिल्पों को निम्न माना। उसने कुछेक शिल्पों को निम्न माना। बौद्ध धर्म के विस्तार के कारणों में सम्मिलित थे। धर्म की सादगी, दलितों के लिए विशेष अपील, धर्म की धर्म की मिशनरी भावना, स्थानीय भाषा का प्रयोग बौद्ध धर्म के विस्तार के कारणों में सम्मिलित थे। धर्म की सादगी, दलितों के लिए विशेष अपील, धर्म की मिशनरी भावना, स्थानीय भाषा का प्रयोग। आरंभिक मध्ययुगीन समय में बौद्ध धर्म का पतन जिन कारणों से शुरू हुआ वह है उस समय तक बुद्ध विष्णु के अवतार समझे जाने लगे और वैष्णव धर्म का हिस्सा बन गए। कुछ शैलकृति बौद्ध गुफाओं को चैत्य कहते हैं, जबकि अन्य को विहार। दोनों में अंतर है कि चैत्य पूजा स्थल होता है, जबकि विहार बौद्ध भिक्षु का निवास स्थान है। वह बौद्ध शाखा जो सुल्तानी युग में सबसे प्रभावशाली थी। वज्रयान वज्रयान। बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में बस इतना ही। और आगे देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।